हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट कर दें। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित सिने कलाकारों में कौन उत्तराखंड राज्य से है? इसका आंसर है हिमानी शिवपुरी, ऋषभ पंत, प्रसून जोशी, लक्ष्य सेन, उर्वशी रौतेला व जुबिन नौटियाल का संबंध भी उत्तराखंड राज्य से है। उत्तराखंड के पंवार वंश का अंतिम शासक कौन था? इसका आंसर है मानवेंद्र शाह। पंवार वंश की स्थापना 888 ईस्वी में कनकपाल ने चांदपुर गढ़ी में की थी। पंवार वंश का सबसे शक्तिशाली शासक अजय पाल था और उत्तराखंड का अंतिम शासक प्रद्युमन शाह था। टिहरी रियासत का प्रथम शासक सुदर्शन शाह था और टिहरी रियासत का अंतिम शासक मानवेंद्र शाह था। केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? इसका आंसर है रुड़की। रुड़की में ही राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान व भारतीय सिंचाई अनुसंधान संस्थान भी स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा मेला जौनसारी अनुसूचित जनजाति से संबंधित है? इसका आंसर है महासु देवता मेला, मछमोड़ मेला व जतरियाडो मेला जो कि 25-26 वर्षों में एक बार लगता है, जौनसारी अनुसूचित जनजाति से संबंधित है। वीर केसरी मेला 3 मई को वीर केसरी चंद के बलिदान दिवस पर चोलीथात में मनाया जाता है। 3 मई 1945 को वीर केसरी चंद को फांसी दी गई। वीर केसरी चंद का संबंध आज़ाद हिंद फौज से था। नुनाई मेला, जागड़ा मेला और गणियात मेला देहरादून के जौनसार में लगता है। कवानू मेला, जखोली मेला व बिस्सू मेला देहरादून के चकराता में लगता है। उत्तराखंड की पहाड़ियों में चाल खाल का संबंध है। इसका आंसर है जल संरक्षण से और भकार का संबंध खाद्यान्न के संग्रहण से है। नैनी सैनी हवाई पट्टी परियोजना निम्न में किस जनपद में स्थित है? इसका आंसर है पिथौरागढ़। चिन्यालीसौड़ हवाई अड्डा उत्तरकाशी में, गोचर हवाई अड्डा चमोली जनपद में, फूलबाग या पंतनगर हवाई अड्डा उधम सिंह नगर में, दून या जोलीग्रांट हवाई अड्डा देहरादून में। सही युग्म का चयन कीजिए। ऑप्शन देखते हैं, चिपको आंदोलन महिला सुरक्षा से, यह युग्म गलत है। मिश्रित वन मिक्स्ड फॉरेस्ट अनिल कुमार पांडे से, यह युग्म भी गलत है। मेती आंदोलन वृक्षारोपण से, ऑप्शन सी सही युग्म है। चिपको आंदोलन का संबंध वन संरक्षण से था।
मिश्रित वन खेती मॉडल को जगत सिंह चौधरी ने तैयार किया था। इसके लिए इन्हें 2006 में आर्यभट्ट सम्मान प्राप्त हुआ। जगत सिंह चौधरी का संबंध रुद्रप्रयाग जिले से है। निम्न में उत्तराखंड में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? ऑप्शन के अकॉर्डिंग देहरादून है। उत्तराखंड में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला हरिद्वार है और सबसे कम जनसंख्या वाला जिला रुद्रप्रयाग है। जनसंख्या के मामले में पिथौरागढ़ आठवें स्थान पर है और चमोली नौवें स्थान पर है। महाभारत में वर्णित नंदनकानन को वर्तमान में जाना जाता है। इसका आंसर है फूलों की घाटी। फूलों की घाटी की खोज 1931 में फ्रैंक स्माइथ ने की थी। दी वैली ऑफ फ्लावर पुस्तक को भी फ्रैंक स्माइथ ने लिखा है। फूलों की घाटी को स्कंद पुराण के केदारखंड में नंदनकानन कहा गया है। कालिदास ने अपनी रचना मेघदूत में फूलों की घाटी को अलका कहा है। फूलों की घाटी के अन्य नाम गंधमादन, बैकुंठ, वयुंडार, पुष्पावली, पुष्परसा व फ्रैंक स्माइथ घाटी है। 14 जुलाई 2005 में यूनेस्को ने फूलों की घाटी को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया। हरकीदून बुग्याल व दयारा बुग्याल उत्तरकाशी में। दयारा बुग्याल को चंद्रप्रभा एतवाल ने पर्यटन मानचित्र पर लाया था। बेदनी बुग्याल चमोली जनपद में। बेदनी बुग्याल उत्तराखंड का सबसे बड़ा बुग्याल है। बेदनी बुग्याल को ही वेदों का परिणयन स्थल भी कहते हैं। जिम कॉर्बेट पार्क दो जनपदों के मध्य स्थित है। इसका आंसर है ऑप्शन सी पौड़ी व नैनीताल। जिम कॉर्बेट पार्क की स्थापना 1936 में होती है। हरिद्वार, पौड़ी व देहरादून में राजाजी नेशनल पार्क है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में होती है। सुमेलित कीजिए सूची वन सूची two. Indian medicine pharmaceutical Mohana Almora में, हिंदुस्तान मशीन टूल्स रानीबाग नैनीताल में, डील रायपुर देहरादून में, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड कोटद्वार पौड़ी में। इसका आंसर होगा एक दो तीन चार। ऑप्शन देखते हैं, एक दो तीन चार, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। पौड़ी में शहीद मेला किसने प्रारंभ किया? इसका आंसर है भवानी सिंह रावत ने।
उत्तराखंड में निम्न में से एक चार धाम में सम्मिलित नहीं है। इसका आंसर है हर की पौड़ी। चार धाम में बद्रीनाथ, केदारनाथ, यमुनोत्री व गंगोत्री सम्मिलित है। भारत में बारह ज्योतिर्लिंगों में से उत्तराखंड में कितने ज्योतिर्लिंग हैं? इसका आंसर है एक, केदारनाथ। मेघा आ फ़िल्म की भाषा है। इसका आंसर है कुमाऊनी। गढ़वाली भाषा की पहली फ़िल्म जगवाल है, जिसके निर्देशक पारेश्वर गौड़ है। घरजवे गढ़वाली फ़िल्म है, जिसके निर्देशक विश्वेश्वर दत्त नौटियाल है और यह फ़िल्म उन्नीस सौ पिचासी में बनी थी। तेरी सौ यह भी गढ़वाली फ़िल्म है। यह फ़िल्म उत्तराखंड आंदोलन पर केंद्रित है। 2007 में श्रीदेव सुमन के ऊपर भी गढ़वाली फ़िल्म बनी थी। चालदा जात्रा जौनसार क्षेत्र की डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म है। कुली बेगार प्रथा कब समाप्त हुई थी? इसका आंसर है सन 1921 में। तेरह चौदह जनवरी 1921 में बागेश्वर में सरयू नदी के किनारे कुली बेगार प्रथा समाप्त हुई थी। कवि गुमानी का वास्तविक नाम था। इसका आंसर है लोकरत्न पंत। कवि गुमानी का जन्म 1790 में काशीपुर में हुआ था। जॉर्ज ग्रियर्सन ने कवि गुमानी को कुमाऊं का सबसे प्राचीन कवि कहा है। गढ़ राज्य वंश का इतिहास की रचना किसने की? इसका आंसर है मोला राम। गढ़ राज्य वंश का इतिहास मोला राम की ब्रज भाषा में सर्वश्रेष्ठ रचना है। उत्तराखंड के गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? इसका आंसर है इंद्रमणि बडोनी। सुंदरलाल ने सुंदरलाल बहुगुणा ने हिमालय बचाओ देश बचाओ का नारा दिया था। गौरा देवी चिपको वुमन के नाम से प्रसिद्ध है। माधो सिंह भंडारी को गर्वभंजक कहते हैं। बंदरपूंछ पहाड़ी स्थित है। इसका आंसर है उत्तर काशी में। उत्तर काशी की कुछ प्रमुख पहाड़ियाँ हैं, जैसे जेलंग पर्वत चोटी जिसकी ऊंचाई पाँच हजार आठ सौ इकहत्तर मीटर है। यमुनोत्री पर्वत चोटी जिसकी ऊंचाई छः हजार चार सौ मीटर है। गंगोत्री पर्वत चोटी जिसकी ऊंचाई छः हजार छः सौ बहत्तर मीटर है। श्रीकंठ पर्वत चोटी जिसकी ऊंचाई छः हजार सात सौ अट्ठाईस मीटर है। भागीरथी पर्वत चोटी जिसकी ऊंचाई छः हजार आठ सौ छप्पन मीटर है। बंदरपूंछ पर्वत चोटी जिसकी ऊंचाई छः हजार तीन सौ बीस मीटर है। पिथौरागढ़ में पंचाचूली पर्वत चोटी है जिसकी ऊंचाई छः हजार नौ सौ चार मीटर है।
पेशावर कांड के नायक कौन थे? इसका आंसर है चंद्र सिंह गढ़वाली। पेशावर कांड 23 अप्रैल 1930 को हुआ था। दो बटे अट्ठारह गढ़वाल राइफल के सैनिकों ने चंद्र सिंह गढ़वाली के नेतृत्व में निहत्थे अफगान स्वतंत्रता सेनानियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था। अंग्रेज अधिकारी रिकेट ने चंद्र सिंह गढ़वाली को गोली चलाने का आदेश दिया था। उत्तराखंड में कुल कितने जिले हैं? इसका आंसर है तेरह। सूची एक का सूची दो से सुमेलन कीजिए और दिए गए कूटों में सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची एक में हिमखंड दिए और सूची दो में जनपद दिए हैं। कफनी हिमखंड बागेश्वर में, मिलाम हिमखंड यह पिथौरागढ़ में, गंगोत्री हिमखंड उत्तरकाशी में और पिंडारी हिमखंड बागेश्वर में। इसका आंसर होगा दो चार एक तीन, दो चार एक तीन। ऑप्शन देखते हैं, दो चार एक तीन, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। उत्तराखंड में लिपुलेख दर्रा किस जिले में स्थित है? इसका आंसर है पिथौरागढ़ जिले में। बागेश्वर व पिथौरागढ़ को ट्रेल पास जोड़ता है। बागेश्वर व चमोली को सुंदरढूंगा दर्रा जोड़ता है। उत्तरकाशी व चमोली को कालंदी दर्रा जोड़ता है। उत्तरकाशी व हिमाचल प्रदेश को श्रीखंड दर्रा जोड़ता है। चंपावत व पिथौरागढ़ को लासपा दर्रा जोड़ता है। दारमा व व्यास घाटी को सिल्ला दर्रा जोड़ता है। भकार का प्रयोग ग्रामीण उत्तराखंड में किया जाता है। इसका आंसर है खाद्यान्नों के संग्रहण के लिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।